एक जो आज वाला रिकॉर्ड लेक्टर है ये भी रख लेना आपने पास, ठीक है उसका रीजन क्योंकि अगर माल लो उसमे जो टाउट होंगे आज वाले लेक्टर में क्लियर हो जाएगे, ठीक है? ओकलो ऌुचना वर नियक्स आप चाहिए पास एक लीजन क्वीपल मोमेंट पे नेक्स टाउट था आकले पास य। जो परड़्लाक पर शिरू कर दिया था है स्टार्क कर दिया जाना? आप अबले जसमे भी एक होमबग रिया था है लो कारी के बोलो होंड़ का का Mr. रल् editors हो अजय को बोल् syndrome अच्छा बूलो कॉन सा मॉलीकूल था? अमिल्चत दिया था, नंबर उफ सिग्मा पाई गॉल्ट अमिल्चत दिया था में एक यह था CH3 CH3 CH2 CH, single bond C, triple bond C, single bond C, उसके साद H जुड़ा हुआ नीचे, नीचे H, double bond C, H2, H2. यह यह molecule दिया था? निकालनो उसके आंसर चेक कर देते. मैं नगीन इस SP3, SP3, SP, SP, SP2, SP2, मैं नमरी करे हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6 कावन, 7 कावन, साथ कावन है, जिसमें आपका को डाउट है, वो आप उप सकते हैं. नाम किस वाले मैं? मैं यह बापू ठीक हूँ. SP2 होगा, C, H2 वाला. यह जिस फिफ्थ कावन है, इस पे डाउट है, तो फिफ्थ कावन में 2 हाईटूजन, 2 सिगमा बाउट, 3 सिगमा, 4 सिगमा, जो यह चार सिगमा बना रहा है, तो SP3 होगा. 4 सिगमा बना बना, जो जो 1 पे 2 सिगमा बना, 1 पे 2 सिप में 1 करmind, 4 सिखमा बना, जो 6 सिगमा बना, 4 सिगमा बना, दो इक कोई होगा. हाँ लिए अर भी कोई हो बपना इस तो अर्गनिक है बडेजिशन गलत तिक है CH3 CH2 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 नहीं सकता पुरा ही जो गए ना, आपको बंडिंग पूरी तो करनी पड़ेगी, चार बंड पड़ेगी, तीन बंड कैसे स्टेकरोंगे मैं जा में CH ठीकरोंगे ठीकरों से करको मैं CH ठीकरोंगे हाँ जो ची चेक हो गया हूँ जो कि मैं जो को गया हूँ बोलू C2 अगला मौली के उथा C2, Cn4 C2, Cn4 C++N C++N hybridization is इस काबन पे 2Sigma-bonds है 2 sigma SP2 Again 2 sigma 2 sigma SP SP Again 2 sigma SP 2 sigma SP Here it is 3 sigma 3 sigma SP2 SP2 इस ये क्या है? ठीक है सब क्या है बिराजिशन लिख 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 लिए इस मॉलिक्यूल में मिटो जब आख में रिखा C triple bond N और निट्रोजन पे एक लोन प्यर भी होगा, तो निट्रोजन में आप होगे वन लोन प्यर, वन सिग्मा, इस स्प, वन लोन प्यर, वन सिग्मा, इस स्प, स्प हईविदाईजेशन. तो हाँ, आपधरेशन भूज गे दो, वन रिंका था, हाँ जोचे नेक्स्ट पर खुजिए हाँ, इसमें मेरा कुश्चन था, नमबर आओफ सिग्मा एंड भाइब ओंस, सिग्मा एंड पाइब ओंस, तो इसमें सिग्मा होंगे नाई, एंड पाइब ओंस भी ओंस, दो 4, 5, 6, 7, 8 5N sigma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 हाँ जूट अब और पिडाउट किसी का हाइविडाजिशन में ठीक है जहाँ अब अभी हाइविडाजिशन लिखा है उसके उपर लोट की पॉम में लिखू है कि टाउट अगर ऑक्सिचन ऐसा आपको नजर आ रहा है तो आपकोगे स्प्रियौकी तू लोट पिर्स फॉल पर्स तो ऑक्सिचन को टिरट देख किया हैविडाजिशन उफ्ताहि जा सकती है तो नोंतियर्स और एक सिग्मा क्योंकि डबल बॉर्ड में से एक सिग्मा होता है और एक पाई होता है पुरो कितना हो गया? थ्री अगर ही थ्री नंबर आ रहा है थ्री क्या होता है? सोच के बिताओ जोली से अगर ऐसा लिखा जाए तो ऑक्सिजन पे क्या हाइबिडाइजेशन रहेगी? वन सिग्मा थ्री नों पेर्स टोटल इस एस पी थ्री तो ऑक्सिजन के लिए हम इस फॉर्मूलास की जरूरत कम पड़ती है जैसे काबन के लिए भी पड़ती है इनको आप डिरेक्टली फॉर्मूलास से ना निकाल एक है सोच के भी आंसर दे सकते थे तो यूजेशन पर हाइबिडाइजेशन अफ ऑक्सिजन ठीके जी समझा गया सोच के देखो जरा अगर आपसे बोलूं कापन देक्साइट अगर आपसे बोलूं कापन देक्साइट तो यूजेशन फ एक एक अलेवेंट इसका बता होची विटा तो लोन पर्स वन सिग्मा तो ये बन जाएगा SP2, गे भी SP2, और ये बन गया SP, ये आप ओंगे carbon is SP, oxygens are SP2. hybridization कको ये बनेक्ट सभरागें सारा के सारा? इसलागा थी खुलाद, इसलाद, हाई बदी तो जबन के वाइने बनाद, जबने के वाइने, और आपका देपल, मुमेंट कक्ला homework चेक कर लेते हैं, दाइरो मोमीट में मैंने आपको भूंबग दिया था CCl4 ClCl3 CH2Cl2 CH3Cl ये चार दिया थे मिले कारबन के उपर जब चार टॉर्ण सकते हैं 4 क्लोरीन अटम्स तो क्या आपने यही बनाया चारो वैक्टर्स विल्कुल एक जैसे क्लोरीन की तरह फेस करते हुए जब चार वैक्टर्स सेम डारेक्शन में हूँ तो इनका सेम साइज सेम टाइप तो म्यू क्या आजाएगा जीरो तो CCl4 तो आगया नॉन पूलर क्लोरोफोर्म में यह CCl3 में एक एक है और तीन क्लोरीन मेटा क्लोरीन बादा वाक्टर क्लोरीन की तरफ दो तीन और हाइड्रोजन और काबन में से काबन मोर इलेक्ट्रो नेगिटेफ यह CCl4 क्लोरीन और काबन में से काबन चारो वाक्टर सेम नहीं है पिक एक तो हाइड्रोजन और वाक्टर है तीन क्लोरीन तो म्यू इस नॉट इक्वल तो जीरो अगर चारो सेम अटम्स हों तो जीरो एक भी डिफ्रेंट आ जाये तो नॉट जीरो दो क्लोरीन काबन का नॉट जीरो क्लोरीन काबन में से काबन और क्लोरीन की मू इस अगे नॉट एक्वल तो जीरो लेंथ के हैं दो कुछ और लेंथ के तो जीरो तो नहीं आ सकता, CH3Cl में आपके पास तीन हाइड्रोजन्स और एक क्लोरीन, क्लोरीन वारा एक्टर क्लोरीन की तरफ, बाकी तीन हो हाइड्रोजन की तरफ and we get mu not equal to zero, यानि हमें ये समझ आ रहा है कि जब एक भी वेक्टर डिफ जीरो आजाएगा, यानि पोलर आजाएगा, यहां तक समझ आ गया कि polarity के लिए, अगर चार वेक्टर हैं, चारों में से एक भी different atom है, तो mu is not equal to zero, तब भी दॉन्ट से हो लिया है, आप CL लगाओ, नीचे लगाओ, लेफ्ट लगाओ, राइट लगाओ, वो आपके वरसी, लेकिन आपका आंसर not equal to zero यहार है, विगि आपका एक वेक्टर तो different हैंगे, कभी एक, कभी, दो, कभी थी हो, है ना, आपकोगे, इन में से, सबसे ज्यादा polarity चो है, वो CH3Cl की है, maximum polarity is of CH3Cl, नमबर 2 प्या आएगा, CH2Cl2, then is CHCl3, और सबसे कम, zero polarity, mu0, CCL4, तो जितने ज्यादा क्लोरीन, उतनी कम दैपोल मोमेट, लर्न करना पडेगा, रटा लगाना पडेगा, because it is experimental fact, learn, experimental fact है ये, तो हमें experiment से समझ आया था, कि ये वाकी ऐसा, factual answer देते है, जितने ज्यादा क्लोरीन नजर आ रहे है, उतनी कम दैपोल मोमेंट नजर आ रही थी, नजर आपको दीआ था, तालपर मोमेंट का, आप आगे कॉंटीओ कर रहे है, चेकेजित, अगला मौलिकूर है आर्गेनिक केमिस्ट्री का बेंजीन आर्गेनिक मॉलिकूर मान नहीं आपको बेंजीन दिया तो बेंजीन ने सिक्स हाइड्रोजोन से काबन और हाइड्रोजोन का वैक्टर तो काबन की तिरफ था ये सारे वैक्टर्स चभाने लगा है तो नेक्ट रिजल्टेंट जीरो आएगा मुआ इन पिल तो जीरो देख़ो जगो जगा उपर वाला नीचे को कैंसल कर रहें नेट वाला राइट को ये इदर वाला इससले को तो ये सारे वैक्टर्स एक दूस्रे को कैंसल कर देंगे तो मुआ बग्सिरो तो बेंजीन इस नॉन पोलर सॉल्वेंट यह अपने हमें कर दा है बेंजीन इस आर नॉन पोलर सॉल्वेंट यह भी का पाया है यह फाइं से बजागे अगर हम बेंजीन के उपर एक क्लोरीन लगा दे क्लोरो बेंजीन इसका नाम है क्लोरो बेंजीन मेंटे जब हम क्लोरो बेंजीन लिखते हैं तो क्लोरीन वाला वैक्टर काबन से उपर के तरफ जा रहा है एक डिफरेंट वैक्टर आ चुका था जब एक different factor आ गया तो mu is not equal to zero यह polar आ गया chloro benzene is polar ठीक है ठीज़ में आ गया आप चो point बताने रगी हो उसको बहुत ध्यान से समझता ना से समझताने खूदुके माम για हमामनिकल जया है ना मभलार diff soothing रे खूँनी कारना यह liberal है यह यह जगेाँ जप्सyt говорить अमाम्मम यह बदानी का है गदक्ता है है Cantonese भीने एपना भीने जग्टाइल बादो गवाल रहे नहीं तो आप पुड़ अपूए आप से गझ में हुड़ा को भी जोल नापक रहे दो आप समय को आपूए आपीजिवा नापक पुर दिए गझा है जो पादो ये में नहीं पादो निए प्रीख से गझाए अब पहले नी समझ लो फिर बार में एकी बार नोट कर ले ना अब समझ लो पहले लिखना बार कर लिखना बार कर लिखना विंजीन में six positions है one two three four five six अगर कोई भी दू adjacent जैसे ace position को और इसको कहूं तो ये adjacent positions है इनको मुलते है ortho positions अगर ये वरी दोलो positions हों तो भी ortho ये दो हैं तो भी ortho ये दो आजाएं तो भी ortho these two are again ortho कोई भी दो adjacent positions और थो है alternate positions first और third ये दोलों क्या बनेगी meta ये दोलों में क्या बनेगी meta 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 और opposite position एक ऊपर लगा दो एक नीचे लगा दो तो पैरा एक इस side पर लगा दो तो भी पैरा one and two again para for example आप बताओ जराओ उठे अगर मैं ऐसे बनाओ तो ये कौन सी position से ortho और थो इसको मिटा के दर कर दो तो meta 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 और अब meta meta ठीक है और और पैरा ठीक है तो बेंजीन पे तीन positions होती है adjustment positions को हम कह सकते है one और two पे meta को हम कहते है one three पैरा को कहते है one four ठीक है counting क्योंकि आपने अपनी मर्जी से शुरू करनी होती है तो जिससे मर्जी one कर सकते थे तो ये बन गया one two one three one four मान जो मैंने ये लिखा one and two ये लिख दिया कौन सा बनाया ortho या meta या पैरा और तो आप ओगे और्थो डाइ ख्लोरो बेंजी इसका नाम रखा गया और्थो डाइ ख्लोरो बेंजी आप सरह इसका नाम बता ओगे मुझे इफ इस रिटन लाइक दिस ये बीच में मैंने गोल साज द्रॉ किया है वो इन तीन पाइ बॉंड्स को द्रॉ करने का एक option है ट्रीपाइ बॉंड्स कैने रितन रसर्कन डिता डाइटर, बेटा, डाइटल, प्रिची, बेटा, दाइटल, डेटेन, बेटा, प्र तेटी, डाइटर, आप संवर्टी, ताइटल, तिते बीचूंड्स नेम थे इस ट्रीच कोपूंड्स दूज़े भी हो जज़ी पूज़े लिज़े भी है? दूज़े भी पूरी है 16 सिर्टीव गतल में लागे है 13 सिर्टीव 13 सिर्टीव सकते पूंदो से का मैं में पूंझा भुछाए के इंको में अच्पलाइ को टार शड़्स कोई रिखे आविके नामन दिनो का? बताओ जी कोविद क्या रिखा? सेकंड का ना? मेटा-दाइख्लोरो-benzene उसके रिखे रिखो 1-3-दाइख्लोरो-benzene ठीक है? हाँ जी बताओ रिखा? क्या रिखा नेक्स्ट? पैरा-दाइख्लोरो-benzene और 1-4-दाइख्लोरो-benzene अब हाँ में किरना था इनका वैक्टर कॉन्टीज? मेटा ये क्लोरीन बाला वैक्टर इस direction में गया 2 वैक्टर्स अगें here we can have 2 वैक्टर्स यहाँ पे फिर से हमने 2 वैक्टर्स ट्रॉ कर दिये तो 3 इन सिटुएशन जराई सुई? विबूती सोच के बताओ बिटा कि इन में से कौनसे में टाइपोल मोमेंट म्यू जीरू आजाएगा? कौनसे केस में म्यू की वैल्यू जीरू आजाएगी? वैक्टर्स कैंसल कर पाएंगे? और्थो, मेटा, पैरा दो वैक्टर्स कब एक दूस्ट्री को कैंसल कर पाएंगे? एक उपर को खींशा है, एक नीचे को तो नेट रिजल्टेंट क्या हो जाएगा? जीरू ठीक है? तो पैरा केंसल आउट हम देने पैरा जो है वो म्यू को जीरू ले सकता था यहां पे म्यू आजाएगा जीरू क्योंकि दो वैक्टर्स के बीच में अगल पॉर्ण एंगल 180 डिग्री आजाए तो म्यू वेशा क्या आजाता है? जीरू टू इक्वल वैक्टर्स 180 डिग्री एंगल उसके बाद अब आपके पास दो वैक्टर्स हैं जिनमें अगल है 120 और और तो में दो वैक्टर्स हैं जिनके बीच में अगल है 60 डिग्री ठीक है? हमारे पास तीन सिचुएशन्स अराइस हो रहे थी एक बार 60 डिग्री का अगल दिखा रहा था एक बार 120 और एक बार 180 में अब मियू रिजल्टेंट का फामूला होता है मियू 1 स्क्वेर प्लस मियू 2 स्क्वेर प्लस 2 मियू 1 मियू 2 कॉस थीटा अंडर तरूट रिजल्टेंट वैक्टर कैसे निकालते हैं फिजिक्स में आपने वैक्टर्स कर लिए यह निकालए अपने आप फिजल्टेंट हुआ आप फिजिक्स में कहते हूँ वैक्टर 1 और बैक्टर 2 का रिजल्टेंट वैक्टर 1 वैक्टर 2 स्क्वेर प्लस 2 म्यू 1 म्यू 2 च्वीत है अंडर तरूट अगर अगर हमें resultant factor चाहिए तो बताओ cos theta, जब theta कम होगा तो resultant क्या आजाएगा, बढ़ाएगा, जब theta कम होगा, तो resultant will be larger, क्योंकि theta कम आएगा, तो cos theta की value जो है, वो यहाँ पर जब solve करोगे, तो value क्या आती जाएगी, bigger value आएगी, जब theta बढ़ा हो जाता है, तो ये value negative हो हो जाएगी है, छोटी हो जाती है, तो resultant भी क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है, ये ही था, तो आब हम कह सकते है, mu resultant is inversely proportional to theta, ये जितना कम angle, उतना जाता resultant, that means small angle, more resultant, ये समझा आगया, small angle, more resultant, इस पूरे point से हमें क्या समझाया, हमें ये समझाया कि ortho चुहे, ज्यादा polar होगा, then meta, and the least is para, ortho is more polar, ये समझाया, more polar क्यों लिखा मेने, क्योंकि ortho में angle कितना सिर्फ 60 degree, जब angle तो में है, तो polarity ज्यादा हो जाए, तो ortho dichloro benzene is more polar, then meta, then para, हाने मुझे ये समझाया गया सबकर, next is sulfur dioxide, लिखो जड़ा SO2, ठीके structure में draw कर देती हूँ, आपने मुझे बताना है कि ये polar होगा, या non-polar, this is sulfur dioxide, एक लोन प्यर है के पास, आपने सुच के बताना है कि विदे इस polar और non-polar, sulfur dioxide में एक factor oxygen की तरफ, एक oxygen vector ऐसे लगा है, एक छोटा सा vector उपर की तरफ, क्योंकि लोन प्यर का अपना एक factor होता है, atomic factor, आप तो ये तीनों factors के बराबर है, ये तीनों factors बराबर नहीं है, mu is not equal to zero, that means sulfur dioxide is polar, ये points सबल आ गया? नेक्स आपके पास हैं, सिस एंड ट्रांस आइसोमर्स, नेक्स आपके पास हैं, सिस एंड ट्रांस आइसोमर्स, आपके पहले समझना हैं, पर एक ये बार मीद करना हैं, इसके साथ थमारा dipole moment खितम हो जाएगा, ठेक है? पिरे carbon compounds की एक special category है, कि जब उस पर दो double pond, एक double pond आगाता है, दो carbon की बीच में, और मैं यहाँ पर लिखूं, chlorine, chlorine, दोनों chlorine, same side पर लिखो, तो उसे बोलते हैं, सिस, चीक है? यह मैंने दोनों hydrogen, same side पर कर दियें, तो सिस, अगर, फिर से जोचो, अगर chlorine, chlorine को opposite कर दें, तो यह बन जाता है, ट्रांस, दोनों की formula में कोई फिरक नहीं है, यह भी दो carbon है, यह भी दो carbon, दो chlorine, दो chlorine, दो hydrogen, दो hydrogen, दो hydrogen,